दमस्कार भाईयों तो स्वागत है आपका आपके ही चेनल में और आज की वीडियो में बात करने वाले हैं इंडिया वास सौथ अफरिका के वीच में जो 30 20 याई मुकाबला खेला जाने वाला है उसके उपर और भाईयों इस मेच में क्या होने वाला है सब कुछ आपको इस व जानबुच के हा रहा है क्यूं हा रहा इंडिया जानबुच के और कौन से पिलियर्स थे जिनने कर लेते हैं आज के मेंच की सबसे बिले फिच रिपोर्ट की बात करते हैं भायो पिछले मेंच में बोला था ना ospinos का बोल बाला सब बोल रहे हैं फास्ट बोलर पांच विकेट किस ने लिये शक्रवर्थी ना विष्णोही ने भी लिया एन्पिटर ने भी विकेट लिया माकरम ने भी विकेट लिया तो इस्पिनर्स का बोल बाला था ना भाईयो पिछले मेच में क्या आज फिर से हैं भाईयो आज के मेच में विकेट जो है वो बेटिंग फ्रेंडली है बल्ले बाजो को वे धाइसो रन बनाए जवाब में साउध अफरिका ने 18 ओवर में धाइसो चेस कर दिया तो आप समझ सकते हो कि इस पिछ पे कितनी बल्ले बाजो को help मिलने वाली है बल्ले बाजो को help मिलेगी साथ में इस पिछ पे fast gain बाजो का बोल बाला है इस्पिनर्स विकिट ही नहीं ले रहे हैं यहापे तो आज के मुकाबले में fast gain बाज important रहेंगे और कौन से fast gain बाज को आपको कब लेना है वो मैं आपको team बनाते हुए बताऊँगा बाकी भाईयो आज का मुकाबला बल्ले बाजो का है और fast gain बाजो का है इस्पिनर्स भी है जो विकिट ले सकते हैं लेकिन उनकी conditions रहेगी तो वो मैं आपको team बनाते हुए सारे players का बता दूँगा तो चलो सीधा ले चलता हूँ आपको dream level पे आज के सारे players का समझा देता हूँ कौन cup चलने वाला है किसको make up लेने वाला हुँग बाकी वो जो match fixing वाला mater है वो आपको आगे बताऊंगा अभी बात करते हैं आज के match के wicket keepers की भाईयो सबसे उपर है henry class n henry class n का selection है 63% पिछले दोनों matchों में ज्यादा कुछ नहीं किया और पिछले match में तो बुरी तरह से flop हुआ और वीडियो में आपको बताया था कि first betting करते हुए ही चलेगा chase करते हुए नहीं चलेगा और वही हुआ class n लोग गया chase करते हुए अब बात रहेगी आज के match में class n क्या कर सकता है भाईयो देखो आज का wicket है betting friendly बल्ले बाजो को आज राज चलने वाला है तो class n आज के match में दोनों ही conditions में important रहेगा और इसको first betting में आज promotion भी आपको मिलते ही दिखाई देगी हो सकता है आज के match में तीसरे पर या फिर चोथे नंबर पर आपको betting करता हुआ दिखाई दे उसका reason क्या है उसका reason यह है कि अगर south अफरिगा पेले betting करता है और अगर उनका wicket लेड गिरता है तो class n या तो one down आ जाएगा या तो two down आ जाएगा ठीक है ऐसा क्यूं होगा क्यूंकि class n जो है best finisher है world का अभी और सबसे तेज खेलता है तो class n को इसलिए promotion मिलेगा first betting में बात रहेगी chase करते हुए तो भाईजे देखो chase करते हुए आज की match में class n की waiting जल्दी आ सकती क्योंकि south africa के आज फिर से जो top top के दो बल्ले बाज है और एक step से वो chase करते हुए नहीं चलेंगे तो फिर उस condition में क्या है कि class n की आज waiting chase करते हुए जल्दी आ जाएगी तो मैं आपसे बोलू तो भाई आज अगर south africa पहले बोलिंग करता है उस condition में आप class n को cvc बना के चलो आज की image में क्योंकि chase करते हुए आज class n मारने वाला है first betting में promotion मिल सकती इस वज़ा से मार सकता ह है तो class n का आपको समझ में आया ज्यादा important captain voice captain बनाने लाइक chase करते हुए रहेगा बाकि first betting में आप team में लेके चल सकते हो क्योंकि यह wicket बल्ले बाजो का है बात करेंगे और हाँ एक खास बात की class n south africa की तरफ से wicket keeping भी कर रहा है तो आपको catching, stamping वगेरा के भी points देने वाला ठीके चलो आगे बढ़ेंगे संजु सेमसन की बात करेंगे सेमसन भाईयो आज की मेच में फिर से flop जा सकता है reason है अगर आज की मेच में इंडिया चेस करें तो ठीके आज अगर इंडिया चेस करेंगा second betting में रहेगा उस condition में सेमसन नहीं चलने वाला भाईयो ठीके लेकिन आज अगर इंडिया पेले betting करता है उस condition में फिर से भाईयो इसकी लंबी इनिंग आ सकती है 50 plus score फिर से कर सकता है आज अगर इंडिया पेले betting करता है प्लस आज के मेच में विकेट केपरिंग भी इंडिया की तरफ से करता हुआ आपको दिखाई देने वाला है तो आज के मे प्ले में कोई भी टीम जीच सकती है पेले betting वाली भी और चेस करने वाली भी साउथ अफरिका ने पिछला जो मेच था वेस्ट इंडिज के घिलाब उसमें 200 का टारगेट चेस किया था ठीक है तो चेस करने वाली टीम फेवरेट रहेगी आज के मेच में जो टीम चेस करें वो जीच सकती है आज के मेच में लेकिन पिलियर्स कौन से कब चलेंगे वो समझ लो सेमसन जो है न भाईयो आज फर्स्ट वेटिंग में चलेगा चेस करते वे नहीं चलेगा रियान रिकल्टन की बात करेंगे भाईयो सिर्फ 29% सेलेक्शन है आज अगर साउथ अफरिका प ले बेटिंग करता है तो आप क्या करना सेमसन और क्लास न दोनों को ले ले लेना है को के विखल्टन को कब लेना है साउथ अफरिका अगर ब acetाय। फिर क्लास इन भी चेस करते वह ज्याद इंपर्ट दिखाई दे रहा है और समसन क्या है पेले बेटिंग करते हुए तो और अगर South Africa रेटिंग कर रही है, तो India रहे है, चेस कर रही है, और South Africa फेले बेटिंग कर रही है, तो भले स्क्राइं को प्रॉमोशन मिल सकता है, लेकिन चलने के ज़्यादा चांसे चेस करते हुए आज, तो या तो आपको दो Wicket Keeper लेना है, या तो आपको एक Wicket Keeper लेना है, बस टोस्ट डिसाइट करेगा कि आपको कितने Wicket Keeper लेना है, साउथ अफ्रिका बेटिंग करें तो सिर्फ रिकल्टन, इंडिया पेले बेटिंग करें तो जासेन और सेमिशन तीनों का आपको समझ में आ गया अब बात करेंगे बल्लेवाजों की बल्लेवाजों में कुल कितना important है और हाँ वो मेच fixing वाली की बात थी तो वो इंडिया के दो पलियर्स का उनमें पुरा योगदान रहा है वो कुल से दो पलियर है उसमें एक सूरिया है तो सूरिया के बारे में पहले बात कर लेते कि आज के मेच में क्या करेगा फिर जो पिछले मेच की बात थी fixing वाली वो क्या थी वो मैं आपको बताता हूँ वाली सुर्य को मार यादा आज के मेच में 81% सेलेक्षन है, सुर्य को मार यादा होगा सुर्या भाई आज के मेच में दोनों ही कंडिशन में इंपोर्टेंट रहेंगे क्योंकि इस पीच पे वल्लेवाजों को जबरदस्ट है और बात रहेगी बस कफ्तान बनाने की आज सूरिया को आप कप्तान बना सकते हो डारेक वो भी स्मोल लिक की टीम में भी ग्रेल लिक में तो बनाई सकते हो बस वो कंडिशन एक ही रहेगी आज अगर इंडिया पहले बोलिंग करेगा, सेकेंड बेटिंग करेगा उस कंडिशन में आप सेमसन सूरिया और सेंसन नाम से में न तो सूरिया भाई को आप चेस करते हुए आज के मेच में केप्टेन बना सकते हो इंडिया अगर सेकंड बेटिंग करता है उस कंडिशन में आप सूरिया भाई को केप्टेन बना सकते हो फर्स्ट बेटिंग में टीम में ले सकते हूँ, CBC मत बना ना, पिछले दो मेचे से जो बोल रहा हूँ, वही हो रहा है ना, फर्स्ट बेटिंग में नहीं चल रहा है ना, आज लेकिन अगर इंडिया फिले बोलिंग करेगी ना, तो कन्फर्म चलेगा, ठीक है? तो आपको प फेका था और दो रन दिया था उसको दूसरा ओवर नहीं मिला ठीक है यह समझ में आई आपको हार्दिक पांडेया बोलिंग पे आया जब अगर आप मेच फिक्सिंग के बारे में समझना है न। फिल्म न फिल्म में अज़र ऑजा जाएगी कि के सेะ players को ख़रीजा जाता है जीत जाता वेसे तो जीत ही चुगा था ठीक है बस इस टपस बचा था उसको फालतों कि वाइट फेगने का मतलब नहीं था और जानवुच कि इनने शोट पड़वाए थे अक्षर को बोलिंग इसलिए नहीं दी थी क्यूंकि वो लेपटार में स्पिनेर था और श्ट्राइक जीत जाएगा तो इंडिया हार नहीं सकता सीरीच ठीक है तो आपको बात समझ में आई भाई टेली विजन के व्यूज बढ़ाने के लिए जो दुनिया भर के ताम जहां में जो उनके चल रहे हैं वो इसी के भर से तो चल रहे है ना भाई टिकेट इंडिया मेच की टिकेट टिकेगी टेली विजन पे व्यूस आएंगे एट का उनको पेषा मिलेगा तब ही जाके तो आगे बढ़ेंगे ना तब ही तो पेषा कमाएंगे ना सीरीच का तो बाई क्या हुआ पिछले मेंश में इंडिया जानबूच के हारा है एक सो एक परसेंट मेरी गेरेंटी इंड chances रहेंगे लेकिन अगर इंडिया पिछला मेद जीज जाती तो सीरीज भईश में खतम हो जाती क्योंकि चार मेचों की सीरीज है अगर दो साउथ आफरेगा भी जीतेगा तो भी बराब रही रहती तो इसलिए इंडिया एंड में गद्दारी कर गया अपने देश के साथ में इंडिया के पिलियर्स खास कर सूर्य कुमार यादा हो भाई सारे राइट हेंडर स्ट्राइक पे है अक्षर पडेल को बोलिंग क्यों नहीं थी जब उसने एक ओवर में दो रन दिये थे इसलिए ना क्योंकि वो विकेट ले जाता पुरा मेची खतम हो जाता आवेश कान को बोलिंग दे रहे है हार्दिक पंडे जानमुष के वाईडे फेक रहा है चल तो भाई देखो सूरिया के जो बात थी वो मैंने आपको बता दी बात करेंगे देविड मिलर की भाई देविड मिलर को आज फिर से विष्णोई और चक्रवर्ती का खत्रा रेने वाला है खत्रे में रेने वाला आई है लेकिन फिर भी आज के मेच में कुछ ग्रेंड लिक के टीमों में आप ट्राई कर सकते हो खास कर वो condition रहीगी chase आज के मेच में फिर से chasing में इसकी weighting जल्दी आ सकती है बस इसी वज़ा से मैं आपको बोलताओं कि चेस करते हो इसको ले सकते हो क्योंकि इसकी बेटिंग जल्दी आ जाती ही चेस करते हुए लेकिन फिर भी आज इसको फिर से विश्णोई का और चक्रवर्थी का खतरा रहेगा जो कि left handers को बकशते ही निये जल्दी से आउट कर देते हैं तो left handers होने की वज़ा से चक्रवर्थी आ विश्णोई की बोल पर इसका विगेट आ सकता है लेकिन जब आपन टीम बना दे लाइन अप के टाइम पे तो भाई देखो मैं तो क्या करता हूँ जो पिलियर्स रहते हैं उनको conditions के हिसाब से उठाता हूँ तो chasing में यह important है क्योंकि इसकी बेटिंग जल्दी आएगी chase करते हूँ तो उस condition में आप इसको ले सकते हो ठीके समझ में आई कहानी first waiting में मत ले आना first waiting में तो इसको बोले ही नहीं मिलेगी ज्यादा खिलने के लिए ठीके चल आजे बढ़ेंगे इस्टप्स की बात करेंगे भाई यो इस्टप्स का मैंने जो बोला था वही कर रहा उसने chase करते भी run बनाये और अकेला ही ले गया मेंच ले क्या गया उसको दे दिया ले भाई तू ले जा इस्टप्स की कहानी देखो भाई इंडिया ने जब गद्दारी करी थी न तो मैंने 2023 का जो फाइनल था न उसमें लिखा था नहीं जीत पाएगा इंडिया वर्ल्ड कप वोर्नर और हेट ठोक करते हैं पिछले मेंच में इंडिया जानबुच की हारा है मैंने आपको बता दिया सीरीज को दिल्चास पर बनाने के लिए और रोमान चक विरूस लेने के लिए पबलिक को थोड़ा सा मतलब कि हाँ एकसाइटमेंट रहे कि नहीं हार अभी इंडिया सीरीज जीता नहीं है चला बात करेंगे इस्टप्स की भाईयो आज के मेच में अगर साउथ अफरिका पेले बेटिंग करेगी तो ही चलेगा आज चेस करते हुए नहीं चलने वाला है भाईयो ठीके एडिन माकरम की बात करेंगे माकरम का सिलेक्शन है 41% और आज के मेच में आपको विकेट भी देता हुआ दिखाई दे सकता है ब्लस आज के मेच में चेस करते हुए रन बनाने वाला है फर्स्ट बेटिंग में रन नहीं बनाने वाला है विकेट की बात रहेगी तो भाई देखो विकेट आज के मेच में दोनों कंडिशन्स में ले सकता है क्योंकि यह है ओप स्पिनर एक लोता सौद अफरिका की टीम में और हिंडिया की टीम में लेफ्ट हेंडरस काफी ज्यादा हैं बोलोगे कौन कोन है ये सब लेफ्ट हेंडरस बल्लेवाज हैं तो भाई दिखो आज एगर माकरम का दिन रहा आना तो सारे लेफ्टियों को चलता कर सकता है इस चीज का ध्यान रखना बाकी चेस करते हुए आज की मिच में रन भी बनाने वाला है ठीके? तो माकराम एक important player है खास कर bowling से बाकी चेस करते हुए आज की मिच में रन भी बनाने वाला है फर्स्ट बेटिंग में इसका रन बनाना मुश्किल रहेगा लेकिन विकिट ये ले जा सकता है दोनों ही condition में तो आप इसको दोनों condition में अपनी टीमों में लेके चल सकते हो ठीक है? चलो डिजा हेंटिक्स की बाद करेंगे भाईयो डिजा हेंटिक्स बाईयो बहुत अच्छा धिलाड़ी है और हमेशा ये consistent run बनाता है 100 में से एक बार flop जाता है और इसका कुछ भी नहीं के सकते है फर्स्ट बेटिंग सेकेंड बेटिंग ये दोनों ही conditions में run बनाता है चेस करते हुए भी और first बेटिंग करते हुए भी बस इसको लेने का आपको decision लेना है मैं आज decision लूँगा इसको first बेटिंग में लेने का पाकि chase करते हुए भी आप इसको ले सकते हो क्योंकि दोनों कंडिशन में ही रन बनाता है पाकि मेरा डिसीजन है कि मैं इसको आज फर्स्ट बेटिंग में लेने वाला हूँ ज्यादा टीमों में रिंकु सिंग की बात करेंगे बाई और 9% सेलेक्शन है चेस करते हुए आज की मेंच में आपको रन बनाता हूँ दिखाई देगा फर्स्ट बेटिंग में फिर से फ्लोप जाने वाला है पिछली मेंच की तरह जो पिछली मेंच में बोला था उससे पिछली मेंच में आपको बोला था रिंकु सिंग को बस एक ही कंडिशन में लेना है अगर इंडिया पेले बोलिंग करता है तिलक वर्मा की बात करेंगे तो तिलक वर्मा का उल्टा है जब आपको रिंकु सिंग को नहीं लेना है तब आपको तिलक वर्मा को लेना है मतलब कि आज अगर इंडिया पेले बय्टिंग करेगा उसकंडिशन में तिलक वर्मा को लेना है ये आज के मेच में फर्स्ट बेटिंग में रन मारता हुँ आपको दिखाई देने वाला है और आज यदा रन मारेगा फर्स्ट बेटिंग में तो इस चीज़ का थ्यान रखना तो सारे बल्लेवाजोगा भी मैंने आपको समझा दिया आप बात करेंगे ओल्राउंडर्स की हार्दिक पांडया ने यार देखो मैं हार्दिक पांडया को बहुत अच्छा समझ रहा था लेकिन पिछला मेज देखके भाई मैं बता रहा हूँ मेरा दिमाग हो गया है खरा चल अभी तो मैं आपको प्रेडिक्शन बताता हूँ कि हार्दिक पांडया क्या करेगा आज की मेज में आज अगर इंडिया पेले बोलिंग करेगी तो हार्दिक पांडया विकिट कंफर्म लेगा और चेस करते हुए रण भी अच्छी स्ट्राइक रेट से मारेगा ठीके लेकिन आज अगर इंडिया पेले बेटिंग करेगी तो भाईयो देखो पिछली मेज की तरह वस रण बना सकता है और हुआ तो आज रणों से भी शायद कुछ ना कर पाएं तो फर्स्ट बेटिंग अगर इंडिया की है तो उस कंडिशन में हार्दिक का फ्लॉप होना ते रहेगा बाकी बेटिंग से कमाल कर सकता है बोलिंग से कुछ नहीं करेगा सेकेंड बोलिंग करते हुए लेकिन फर्स्ट बोलिंग अगर इंडिया की है तो सबसे ज़्यादा इंडिया की तरफ से विकिट लेगा समझ में आई हर्दिक पंडिया की कहानी फर्स्ट बोलिंग अगर इंडिया की है तो कप्तान कर दो आज क्योंकि ये चेस करते हुए रन भी भूत स्पीट से मारेगा उस टाइम पर क्या है कि इंडिया को चाहिए रहेंगे 30 में 60 रन तो ये 60 रन 20 में मारते हैं चेस करते हुए समझ में आई हर्दिक पंडिया का वोई पिछले में इसकी बात बहुत बुरी लगी वाई जब बेटिंग कर रहा था तो रन नहीं मार रहा था ठीके पिछले के चार ओवर थे आखरी के आखरी की जो इंड के चार ओवर थे पूरे खा गया अर्चिदिप सिंग क्या शोट नहीं मारता है भाई ठीक है साथ विकिट है इंडिया के आट पा गिर जाएगा तुम दूसरे को मत देना इस ट्राइक पर अर्चिदिप तो मार रहा था ना यार सबसे लंबा चक्का उसने मारा और अर्चिदिप सिंग ऐसा नहीं है न कि रन नी मारना जानता है तो तुमने उसको श्ट्राइक क्यों नहीं दी अगर इंडिया के 10 रन जादा होते तो इंडिया जीत क्या था 10 रन जादा होते वो तो छोड़ो तुमने जब बोलिंग पर आये तीसरा ओवर लेके तो खूब रन को वाइट से दे दिये यार वाइट से दे दिये जानबुच के हैं कि गलती से बल्लेवाज आउट ना हो जाए उसको वाइट ही वाइट फेक दी पांच वाइट फेक दी तो वाइट देखो मेचों में ये सब होता ही रहता है क्योंकि देखो आदमी आगे केसे बढ़ता है पेसा कमा के ठीक है तो बस समझ जवाब ज्यादा नहीं बोलूँगा वाइट जो रियल बात थी मैंने आपको बता दी अब इस चेप्टर को मैं क्लोस करूँगा अब सारे प्लियर्स की बात करेंगे बस जो सच्चा ही थी देखो भाई सच्चा ही आपके सामने में रखता हूँ पिछले तीन सालों से जब 2023 का ओडिय वल्ड कप चल रहा था ना तो मेरी एक बार फाइनल की वीडियो देखना मैंने पूरा बता रहे था उसमें कि इंडिया क्यों हा रहेगा और इंडिया ने कहां कहां पे कैसे कैसे फिक्सिंग की थी ठीक है वल्ड कप फाइनल की वीडियो मारको यंसन 91% सेलेक्षन है भाईयो मारको यंसन का और अब ये भाईयो देखो ये पेले जैसा नहीं रहा है जब लुंगी, हिंगिडी, रवाड़ा और नौट जे खेल रहे थे तो ये क्या कर रहा था बस शुरू में इस पर डाल रहा था और रेंड में बोलिंग ही नहीं कर रहा था पर अब ये क्या कर रहा है पिछले दो मेचों से दो वर शुरू में कर रहा है दो वर आखरी में कर रहा है तो शुरू में नहीं तो आखरी में आखरी में नहीं तो शुरू में विकिट इसको मिली जा रहा है तो ये main gain badge बन गया है प्लस बेटिंग में प्रोमोशन मिल रही है पाँचवे नमबर पे बेटिंग करने आ रहा है तो Marko Janssen important player बन चुका है आप South Africa की तरफ से जिसको अपने को अप सारे मेचों में लेना पड़ेगा क्योंकि ये wicket पका लेगा दोनोई conditions में लेगा run मारने की बात रहेगे तो chase करते हूँ run भी बनाएगा तो देखो Marko Janssen ये case player रहे जिसको आप सारी team हो में ले सकते हो बिल्कुल ठीक है इसको सारी team हो में लेके जा सकते हो अब बात करेंगे अक्षर पटेल की अक्षर पटेल जिसका selection है 33% और बापू के साथ में हो रहे है कैसी नाइन सापी क्योंकि हो सकता है ये उनके group में aid नहीं है जहां पे इनकी fixing वाली बाते होती है और देखते हो हार्दिक और सूरिया बस दो ही लोग बात करते हैं तीसरा उनके साथ में आता नहीं है तो कुछ यार भाई देखो कारिस्तानिया हो रहे है तो जिस वज़े से अक्षर पटेल को बोलिंग ही नहीं मिल रही है जबकि राइट हेंडर इस ट्राइक पे हैं और एक spinner पांच विकेट ले चुका है लेकिन हम दो राइट हिंडर के सामने लेट आर में स्पिनर को बोलिंग नहीं दे रहे हैं क्योंकि वो विकेट ले लेगा मेच खतम हो जाएगा सिरिज खतम हो जाएगी तो अक्षर पटेल भाई देखो आज तो सिरिज खतम देखो अगर आज इंडिया हारा तो फिर साउथ अफरिका नहीं हारेगा सिरिज तो भाई मेरे हिसाब से आज का मेच तो नोर्मल होने वाला है जैसा होता है तो आज क्या है ना भाई आक्षर पटेल को बोलिंग पूरी मिलेगी देख लेना आप ना मिलेना तो अगले दिन कमेंट करके आके बोल देना भाई आपने बोला था अक्षर को बोलिंग पूरी मिलीगी और नहीं मिली ठीक है तो आज के मेच में अक्षर को बोलिंग पूरी इसलिए मिलेगी क्योंकि आज इंडिया को जीतना जरूरी है तो ये एक match winner है और left arm spinner है सामने वाली टीम में right handers है plus betting भी शांदर करता है आज के match में इंडिया अगर first bowling करता है तो captain बनाने लाइक रहेगा बाकि ये left arm spinner होने की वज़ा से दोनों ही conditions में भी important रहेगा क्योंकि सामने वाली टीम में right handers है बस सूरिया भाई थोड़ी सी बेमानी ना करे तो अच्छा रहेगा नहीं तो भाई देखो फिर सूरिया भाई की बारे में मुझे क्या है ज़्टा बोलना पड़ेगा है न थोड़ा social sites पे खुलासा करना पड़ेगा मुझे तब सूरिया भाई को समझ में हो सकता है क्योंकि एक ओवर दे के दूसरा ओवर तुम नहीं दे रहे हो तो पब्लिक आंख में मिर्ची डाल के थोड़ी बेठी है वाई किलियर दिख रहा है ना तो अक्षर बड़े कि कहानी समझ में आई अब वह ठेप्टर ही खतम कर रहा हूं मैं मेच फिप्सिंग वाला क्योंकि प लेने दे अगले मेच में ले लेना और ले लेना अक्षर बड़ेल भाईयो आज के मेच में 33 परसेंट है फर्स्ट बोलिंग अगर इंडिया करती तो केप्टेन बनाने लाइक है और इसको विकेट आज के मेच में दोनों कंडिशन में मिलने वाले हैं क्योंकि आज ये पू लोड़े जो है न वो इसको गांजर मुली समझ रहा है और ये गांजर मुली की तरह कट जा रहा है ठीक है तो अभिशेक शर्मा की जैसे शकल यहां में बच्चों जैसी लग रही है वेसी वो बच्चों जैसा मेच खेल रहा है बस उसको बाउंस डाल रहा है वो आउट हु मिच में अगर इंडिया पेले बेटिंग करती है तो अक्षर बडेल अभिशेक शर्मा आज के मिच में रन बना सकता है आज अगर इंडिया पेले बेटिंग करेगी उस कंडिशन में अभिशेक शर्मा रन बना सकता है बाकि चेस करते हुए इसको आप ड्रॉप कर दो आज के म में एक कंडिशन में इंडिया अगर पहले बेटिंग करती है उसमें भी ज्यादा टीमों में ना लो क्योंकि बल्लेवाज का थोड़ा confidence level अगर low हो जाए ना तो फिर वो run मुश्किल से ही बना पाता है तो आज के से छोड़ी देना नहीं तो फिर बाद में मुझे बोलो कि भाई अभिशेक शर्मा का आपने बोला था फर्स्ट बेटिंग में चल लेगा conditions होती है कुछ जिसको में note करके आता हूँ दिमाग में तो मैं आपको बता देता हूँ फर्स्ट बेटिंग में run बना सकता है कुरुगर खेली नहीं रहा है फर्स्ट मिच खिलाया सेकेंड मिच नहीं खिलाया लेकिन अगर आज खेलेगा तो अगर साउथ अपरिगा फर्स्ट बोलिंग करेगा कफ्तान बना देना ठीक है इतना इंपोर्डेंट रहेगा फर्स्ट बोलिंग में खास कर देखो भाई गल्ले बाज तो यहाँ रन बनाते हैं लेकिन फास्ट गेन बाज भी पाँच फाच विकेट ले जाते हैं तो इसलिए बोल रहा हूँ कि कफ्तान भी बना सकते हो फर्स्ट बोलिंग में सेकेंड बोलिंग में टीम से भी हटा देना अगर खेले तो क्योंकि सेकेंड बोलिंग में यह विकेट नहीं लेता सेकेंड बोलिंग अगर साउथ अफरिका की है तो फिर इसको ड्रॉप कर देना रमदिब्ध सिंग मोका मिलेगा मुझे मुश्किल लग रहा है भाई बात करेंगे निपन वारा आज हो सकता है इसको मोका मिले लेकिन साउथ आफरीका फिछला में जीत गई तो शायद इसको न मिले मोका लेकिन अगर यी क्हेलेगा तो इसके बारे में मैं आपको live में आके बताऊंगा भई अभी नहीं बता सकता इसका इसके बारे में मुझे कुछ research करना होगी समझना होगा कि bowling कब डालता है और कब कब डालता है चल बोलर्स की बात करते हैं अर्षदिफ सिंग 71% selection है भई और 71% ले चुका है दोनों ही मेचों में ड्रिम टीम में आया है और दोनों ही मेचों में इंडिया ने second bowling करी है और मैंने बोला है आपको second bowling में पकका wicket लेगा तो देखो भाई dream team का player है आज के मेच में भी second bowling करते हुए पकका विकेट लेगा और जितने पोइंट है इसके एकत्तर सेकेंड बोलिंग में इतने पोइंट तो मिनिमम लेगा आज इतने मिनिमम लेगा सेकेंड बोलिंग में भाईयो ठीक है आज अगर हिंडिया पे ले बेटिंग करेगा उस कंडिशन में यह विकेट confirm लेगा बायो second bowling में आज फिर से wicket लेने वाला है first bowling में भी ले सकता है क्योंकि ये भी मार कोई अंसन है 2 बर शुरू में 2 बर आखरी में फेकता है तो first bowling में भी आप ले सकते हो अर्शदिफ सिंग तो आप betting भी करता है पर strike नहीं देते यार सिर्फ क्यों देखो जड़ा चलो चार ओवर दिये थे आज के मेच में अगर इंडिया second bowling करता है तो important gain बाज केशब महाराज पाई यो केशब महाराज का देखो भाई इसलिए flop जा रहा है क्योंकि इंडिया में भी left tender जादा हो गए तो left tenders के सामने के से बाकि आज selection कम है और वैसे तो spinner के flop होने के जादा चांसे से आज के मेच में पर महाराज जो है उसका selection कम है इस वज़े से वो चल सकता है और ये run भी बना लेता है तो chase करते भी run भी बना सकता है बाकि विकेट लेने की बात रहेगी तो देखो भाई सूर्य कुमार यादाव का विकेट आज ये फर्स्ट बोलिंग में ले सकता है और संजू सेंसन का भी विकेट ले सकता है तो इसको एक condition में ले सकते हो अगर साउथ अफरीका पेले बोलिंग करता है समझ गए? सेकेंड बोलिंग में ना लेना रभी विष्णोई भाई हर मेच में विकेट ले रहा है पर मैं आपको बता दूँ ये ज़्यादा तर लेफ्ट हेंडर की विकेट लेता है तो साउथ अफरीका की टीम में मिलर है रिकल्टन है इन दोनों में से किसी एक का विकेट ले सकता है अगर इन दोनों में से कोई है किसको इसको इस्ट्राइक पर मिल गया ठीक है बाकी और किसी का विकेट बोलर्स में ले सकता है बोलर्स क्योंकि उनको बल्लाई गुमाना नहीं आता है जैसे कि पिछले मेच में किसका ले गया थ एक बोलर का सी में लेंगा लेगा दाई तो विश्णोई जो है बल्ले बाजो में वाद दो के विकेट ले सकता है रिकल्टन की या देविड मिलर का तो अगर वो श्ट्राइक पे इसको मिल गए तो उनका खात्माएं कर देगा ये पक्का है बाकी देख लेना भाई आप लेना चाहो तो विश्णोई को सेलेक्शन चेहाँ परसेंट है मैं इसको एक कंडिशन में लूँगा एक कंडिशन में छोड़ूँगा वो बता देता हूं आपको आज अगर इंडिया फर्स्ट बोलिंग करेगा तो मुझे लगता है कि ये रिकल्टन और देविड मिलर दोनों का विकेट लेगा बाकी अगर इंडिया आज पहले बेटिंग करता है तो उस कंडिशन में नहीं लगता कि ये रिकल्टन या देविड मिलर का विकेट लेगा क्योंकि रिकल्टन पेले ही आविश खान है फिर अर्षिदिफ सिंग की बोल पे चला जाएगा तो फिर एक विगिट तो इसका चला ही जाएगा बाकी पता चला है देविड मिलर आज रन बना रहा है चेस करते हुए तो इसकी पिटाई हो गई तो इसको दूसरा ओवर उसके स हारब वो मिट जिता दिया स्टफ्स ने थोड़ी इसने जिता आया इसने हाते वरावर कितने रन बनाए वो भी श्ट्राइक रेट देखना जरा उन्नीस रन बनाए नो बोलोंगा ठीक है तो ऐसी थोड़ी फिवरेट फिलियर है आपकी भाई का और आज अगर साउथ अफर अफरिका फर्स्ट बोलिंग करेगा ना तो सबसे वड़िया कफ्तान बनाने के लिए ओप्शन रहेगा आज अगर साउथ अफरिका फिले बोलिंग करें तो फिर से आज आप इसको कफ्तान बना सकते हो और भाई इसको तो चाओ आप सेकेंड बोलिंग में भी बना सकते हो क तो ये इसके पास में जो स्पीड हे हो जधा है तो अपनी स्पीड से ही इздब 2050 ले लेता है और ब्लस क्या है कि मिपमीचे कर जो बोलर होते हैं वो अलग ही होते है आश़् खान ये फिलियर है न मेरा जल एक फिलियर है लेरा लोकम है regn Tout a आई फिलियर है लेकिन डा मे ही इस बार इसने 7 दिया था कि ये फरर्ष्ट बोलिंगरं में रभी के आप इसकी क्भल्ड़ा give कुमें डाश न तो अब इसकी क्या है न doctor दो बर आखरी में फेकर आएं पर इसका यह ना बोलिंग एक्षन मुझे अच्छा नहीं लगता है थोड़ा मतलब इसका बोलिंग एक्षन देखोगे न आप समझ में आ जाएगा आपको फिर आपको इसको लेने का ही मन ने करेगा पाकि हाँ आज के मेच में देखना सेकेंड बोलिंग करते हुए विकिट ले सकता है फर्स्ट बोलिंग में मत लेना इसको सेकेंड बोलिंग में ले सकते हो पिछ पे फास्ट गेन बाजे को हिल पे तो फास्ट गेन बाज को कब लेना है वो समझ लो आविश्खान को सेकेंड बोलिंग करते हुए ले सकते हो ठीक है बा बोलिंग में आज के मिज में अगर बाइटमेन आपको खेलता हुआ दिखें साउथ अफरिका की तरफ से पूरी टीमों में ले ले लेना और मैं तो इस मोल लिंग में सी बीसी बनाऊंगा भई क्यों बोलो के भाई इसको इसा इसमें इसा क्या है इसमें कुछ नहीं है बस यह क्या है कि आखरी के ओवर डालता है तो फर्स्ट बोलिंग में इसको विगट मिलेंगे अगर खेलता है तो देखो खेलता है गया बाटमेन इसको विकेट नहीं तो आप बोलो भाई भीवी अमने सेकेंड बोलिंग में लेना है फर्स्ट बोलिंग में लेना है ठीक है चल वरुन चकरवर्ति की बात करेंगे भाईयों पिछले वेच में मैंने आपको इस्पिनर्स का बोला था और चकरवर्ति ने देखो जरा कितने ठीक है अब इस्टागराम और टेलेगराम की आगे बात करेंगे चकरवर्ति जो है न वाईयों आज के मेंच में 79% सेलेक्षन है और देखो भाई विकेट टेकर है बस आज के मेंच में थोड़ा क्या है इस्पिनर्स को हेल्फ कम है तो आज के मेंच में धोका दे सकता है बा अज के मेंच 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 में आया यह निए सकते हो गुबंश करते हो गुबास जानदार है गुबली है गुबली में भाई अश्रा नियुद फिखले में इसलिए में बोला गाई बाहिए स्पीनर्ट्स का मैंने देखा है ना एसे त्विंटी जब होता है तो मैं सारे मेचों त्यान बखता हूं कहां पे कप पिछ पे कित्रा घुमाओ है कहां पे सुइंग है मैं बेढ़ा हूं ना यसा आप लोग कमेंट आ रहे थे कि भाई फास्ट बोलर्स का मेंच है फास्ट बोलर्स का थोड़ा बहुत कुछ आपके भाई के अंदर कॉलेटी होगी तबी तो यहां टाना जा घृता था यस पिनियर्स और अप बना लेते चक्रवर्थी को केपतें बताओ जारा बना लेतें चलो, मेरे बहुत सारे बंदों ने केप्टेन बनाया था, भाई पूरे मेच तक के टोप पर ही चले मेरे मेंबर सारे, सिपामला एड हो गया है कि आज के मेच में खेलेगा, लूथो सिपामला, भाईयो दोगो ये गेंबाज है न थोड़ा सा डेंजर है, बस ये खेलता है तो एन पीटर का जो बोला उसने बोई करा, ये भाईयो लेग ब्रेक है, लेग ब्रेक, लेग इस पिनाल इस वज़ा से इसको पूरे चार ओवर मिल रहा है, और पिछले मेच में बोला था, फर्स्ट बोलिंग में अट्रेम टीम में आया, एक विकेट ले गया था, एक और मिल से लेने वाला, सेकेंड बोलिंग में नहीं लूँगा भाईयो, फर्स बोलिंग में लूँगा, ठीक है, चल, येश दयाल की बात करेंगे, येश दयाल का सेलेक्शन जीरो परसेंट है, और देखो भाई, इंडिया आज इसको खिला सकती है, आवेश खान की जगह पे, क्यो बोलिंग में लेना, फर्स बोलिंग में मत लेना इसको, विजे कुमार खेले तो फर्स बोलिंग में लेना, सेकेंड बोलिंग में मत लेना, बात करेंगे, सिमे लेन की, सिमे लेन का सिलेक्शन है, बारा परसेंट, आज के मेच में भाईयो, सिमे लेन, फर्स बोलिंग में, क सारे पिलियर्स का मैंने आपको समझा दिया कौन कप चलेगा कौन कप फ्लोप होगा नोट डाउन कर लिया दिमाग में फिट कर लो बस लाइन अप के टाइम पे टीन बना लो ग्रेंड लिग जीत लो आज के मेंच में जील कंफर्म आईगी बाकी दो टीमें बना के बता देता हूँ एक इंडिया के फेवर में एक साउथ अफरिका के फेवर में पहली जो टीम है वो मैं बना रहा हूँ इंडिया के फेवर में और इंडिया कर रहा है पहले बेटिंग और में जीत रहा है तो इंडिया आगर बेटिंग कर रहा है तो मैं अरशदीफ सिंग को आवेश खान को कौड़जे को पीटर को और सिमलेन को फरस्ट बोलिंग के तीन गिनबा जा रहे हैं साउथ अफरीका के कोड़जे एन पीटर और सिमलेन ठीक है फरस्ट बोलिंग महाराज को भी चाऊ तो ले सकते हो पर यार थोड़ा सा उस पर बरुसा कम है मुझे चल और इंडिया पेले बेटिंग कर रहा है तो भाई हो देखो आज अभी शेक रन बना सकता है और अक्षर पडिल को दोनों कंडिशन में विकेट आज के मेच में मिलने वाले हैं भाई मिलेंगे आज इसको बले इ इसको नहीं चोड़ना है भाई हो दोनों कंडिशन में मारको इंसन को रखना है अब कौन से करते हैं अच्छे खासे और बात रहेगी इंडिया की अगर फर्स्ट वेटिंग है तो सबसे वड़िया क्लासे न या सेमसन इन दुरों में से किसी एक को ले लो अभी के लिए मैं इंडिया फेवर में जा रहा हूँ सेमसन को पिक कर रहा हूँ और इस टीम में आप चाहो तो एकाद चेंज करके लासें को ले सकते हो ठीक है किसी एक की जगा परें तो अगर इंडिया पेलिए बेटिंग करता है तो मेरा ये combination रहेगा भाहियो और अगर इंडिया पेलिए बेटिंग करता है तो सबसे बड़िया कफ्तान वालो में कोन रहेगा इंडिया अगर बेटिंग करें न भाईयो तो आप कफ्तान आज बना न मालूमे किसको अर्शदिप सिंग को जो कि आज सेगेंड बोलिंग करते हुए ज्यादा विकेट लेगा और इंडिया पेले बेटिंग कर रहा है तो आप वोईस केटन यहाँ से माकरम को भी बना सकते हुए जो कि चेस करते हुए रन भी बनाएगा और विकेट लेने के चांसे इसके दोनों ही कंडिशन में रहेंगे ठीके बाकि इस टीम में एक हाथ चेंज करके जैसे की भाई इसक लेने के लिए बता रहा हूँ आपको करना क्या है थोड़ा सा आपको अलग-अलग डिफरेंट-डिफरेंट कॉंबिनेशन बनाना है ठीक है तो आपकी ग्रेंड लिक आ जाएगी अब जैसे की आप इस टीम में किसको पिक कर सकते हो इस टीम में आप मालूम है सेकेंड बोलिंग में चकरवर्थी को फिर से पिक कर सकते हो लेकिन आज चकरवर्थी धोका भी दे सकता है ठीक है तो चकरवर्थी के बजाए आप यहां से सूरिया भाई सूरिया भाई पर फर्ष्ट बेटिंग में मुझे भरवसा नहीं है कैस दयाल अगर खेलता है तो उसको पिक कर सकते हो खेलता है तो सेकेंड बोलिंग में पक्का विकेट लेगा तो भाईयो इंडिया के तरफ से अगर फर्ष्ट बेटिंग है तो यह कॉंब पहले बाजो को ज्यादा हेल्फ है तो आप चाहो तो पूरिया भाई को पिक कर सकते हो इसी टीम में समझ में आया सब कुछ अब इंडिया की पहले वेटिंग वाली टीम तो मैंने आपको बना के बता दी अब मैं एक टीम आपको बना के बताऊंगा साउद अबरी का अगर पह पहले के जाओंगा भाईयो आपको लीग 11 पे लीग 11 पे टीम बना के इसलिए बता रहा हूं भाईयो क्योंकि लीग 11 सबसे बड़िया फैंटेसी प्लेटफॉर्म है और यहां पे भाईयो जीतना बहुत आसान है क्योंकि यहां पे कॉंपिटिशन बहुत कम है प्लस यहां यहां पे आपको एक फाइदा और मिलता है वो यह है कि यहां पे इंट्रेफीस बहुत कम है देख सकते हो दोनों यह 10,000 वाले कॉंटेस दूसरी साइट पे 3,850 का और 2,990 का ठीक है तो यहां पे आपका इतना पिसा बस्ता है कि 3,850 का यहां पे 3,310 का और 2,990 का यहां प 20,000 तक के यहां पे कॉंटेस्ट है तो भाईयो लीग 11 डाउमलोड कर ले ना मेरे जास डाउमलोड करने पर भी आपको 200 रुपे फिरी में मिलेंगे और इसके अलावा यहां पे आपको टीम भी बना के मैं बता देता हूं भोती आसान है मेरी टीम आपको लीग 11 की हर मेश मे अगर आज के मेश में साउथ अफरीका पेले बेटिंग करता है तो कैसे बनाने वाला हूं साउथ अफरीका पेले बेटिंग करेगा तो रिकल टन को उठाने वाला हूं साउथ अफरीका पेले बेटिंग करेगा तो यहां से टी स्टप्स को उठाने वाला हूं साउथ अफर अफरीका अगर पेले बेटिंग करता है उस कंडिशन में इंपोटेंट रहेंगे ठीक है पांच में से एक हाथ को आप कम भी कर सकते हैं कुछ उनकी जगा पे ओर भी पिलियर से तो इंपोटेंट रहे सकते हैं उनको भी आप एक टीम में पिक करके दूसरी में ड्रॉप कर सकत वेसे कॉंबिनिशन अलग अलग बनाना है ग्रेंट लिग वेसे ही आदे कि बस थोड़ा सा सेलेक्शन वाले फिलियर धोका देते हैं उनसे थोड़ा बचके चलना है बस आपको कंडिशन ध्यान रखना है अब जैसे कि साउथ अफरीका पेले बेटिंग कर रहा है तो मारको यंसन को तो रखना ही है फर्स्ट बोलिंग अगर इंडिया की है तो हार्दिक पांडिया कैप्टेन बनाने लाइक फर्स्ट बोलिंग इंडिया की है तो यहां से अक्षर बडिल सी वीसी बोईस कैप्टेन बनाने लाइक ठीक है अभी शेक शर्मा को अब मतलो बोलर्स की ब बोलिंग में लेगा यारी। बख्句 में ना ले। लेकिन चाहू तो फर्स्थ बोलिंग में खेर कर सकते हूंगी, रन भी बनाता है, ओल ळाउंडर पलियर है। बाकी सेकेंड बोलिंग के लिए यार से सिपामला अच्छा है पर वो खेलेगा नहीं खेलेगा, पता नीं। और second bowling पिली चलो coach ये को तो pick करी लो second bowling में जरूर इसको ले लो और एक player चाहो तो आप second bowling में similion को भी ले सकते हो South Africa अगर जीत जाता है इस match को तो इस combination के साथ आप जा सकते हो South Africa अगर आज पहले waiting करता है तो इस team के साथ आप जा सकते हो और चाहो तो एकाद player इंडिया का भी आप इसमें रख सकते हो जैसे की रवी विश्णोई ठीक है समझ में आया बाकी आवेश खान और अर्शदीव सिंग को लेना second bowling में first bowling में चाहो तो ड्रॉप करना ठीक है चाहो तो महराज को हटा के अर्शदीव सिंग को पिक कर सकते हो इस combination में एक change करके यह small league की team बन जाएगी देखो बाई grand league की team आप बनाओ 7 और 4 की और small league की team जो है वो बनाओ 6 और 5 की ठीक है बस players कोन से कब लेना है वो मैं आपको बता दूँगा और रोज grand league अपने को जीतते हुए चलना है और बाई देखो रोज grand league बन दे क्यों जीतते हैं मालूम है मेरी dp लगा के तो अगर आपके बास मेरी dp नहीं है तो मैं बेठा हूँ आपके सामने बस screenshot उठाओ थोड़ा अच्छे से जराज चश्मे में देदेता हूँ आपको dp पोस देदेता हूँ इसके शोट ले लेना और dream level पे लगा लेना कल से काला चश्मा पेंद क्या हूँ ठीक है भाई हो तो लगा लेना और जीत लेना है न बाई रोज जीत रहा है मनने मेरी dp लगा के रोज बस वीडियो दिहन से देखते हैं और बाकी आपका भाई जो है लकी है जिसका फ्लोब बोल दे वोई फ्लोब जाते हैं चाहे वो सूरिया क्यों ना हूँ चलो भाई यो अगर जैसे कि इंडिया पेले बोलिंग कर रहा है तो सबसे बड़िया कप्तान हार्दिक पांडिया राएगा भाई यो सबसे बेश्ट ठीक है इंडिया बोलिंग कर रहा है तो आप वोईस कप्तान मालू में किसको बना सकते हूं वोईस कप्तान मारक यंसन क को बना सकते हो क्योंकि सेकेंड बोलिंग करते हो तो पका विगेट लेगा ही लेगा आज तो भाईयो आज की वीडियो केसी लगी एक कमेंट करके बताना लेकिन आज का लेना आपके लाइक बहुत कमा रहे हैं तो भाईयो लाइक जरूर करना इस वीडियो को और हां मेरी जो फाइनल टीम है वो आपको कहाँ पे मिलेगी उसके बारे में आपको बता देता हूँ फिर विडियो करेंगे खतम चलो यह है भाई हो मेरा टेलिग्राम चेनल दो लाग चब्विस हजार दो सो चववन अभी सस्क्राइबर से और देगो यह पिछला मेच था प्रेडिक्शन द ठीक है कोई बात नहीं आज इंडिया के मेच में जीत लेंगे बाकी भाई हो यह मेरा टेलिग्राम चेनल है और यह देख सकते हो SMSH ठाकरे21 इसकी लिंक है यह आपको इस वीडियो के comment box में मिल जाएगी बाकी टेलिग्राम पे आप अगर इस्टाग्राम चेनल भी है भाईयो इस्टाग्राम पे मेरे दो लाग तैईस हजार followers है और मेरा ब्लू टिक वाला account है और इसके अलावा मेरा यहाँ पे इस्टाग्राम चेनल भी है जिसमें एक लाग तैईस हजार subscribers है और यहां पर उनको रोज में grand league की teams देता हूँ free में तो भाईयो पेले prime में देता था grand league की team में ठीक है तो अब मैंने free कर दिया है अब prime नहीं देता हूँ भाईयो prime बंद कर दिया है तो मेरे नाम से अगर आपके पास में नहीं है देखो भाई पेले मेरा telegram channel था वो delete हो गया था तो फिर मैंने new बनाया तो अगर आपके पास में मेरा telegram channel नहीं है तो join कर लो इस video के comment box में पहली जो comment है पिन है वो मेरी comment है उसमें telegram की link instagram की link legal event download करने की link whatsapp channel की link सब की link मिल जाएगी सब जगा पे जोड़ जाओ रोज कमाते रहो रोज आपका भाई grand link जिता आता है और हर रोज सटिक prediction बताता है तो भाईयो कर ले ना बाकी अब मिलेंगे कब अब मिलेंगे भाईयो season next video में next video कुन सी लेकिन हाँ next video से पेले आज शाम को live भी आने वाला हूं भाईयो आज मेच कितने बज़े है मेच के जेट घंटे पेले live आ जाता हूं क्योंकि पिछला वाला साले साथ बज़े था और मैं बोल गया था वीडियो में साथ बज़ेगा लेकिन उससे पेले साड़े आट बज़े था तो ये वाला जो मेच है ये खेला जाएगा हाँ ये साड़े आट बज़े तो मैं आ जाओंगो साथ बज़े live ठीक अब live में मिलो भाईयो बाकि आज की वीडियो में जो कुछ था सब कुछ बताई दिया है हुआ है